चल रहा था और लास्ट क्लास के अंदर बेसिक कॉन्सेप्ट आपके साथ हम डिस्कस करें। बेसिक कॉन्सेप्ट डिस्कस करते हुए हम लोग कॉस्ट बिहेवियर तक पहुंच गए थे और बिहेवियर के अंदर कॉस्ट, वेरिएबल कॉस्ट और सेमी वेरिएबल कॉस्ट की हम बातचीत कर रहे थे। और इनके जब बिहेवियर को हमने समझा था तो फिक्स कॉस्ट के दो बिहेवियर समझ में आए थे। जिस कॉस्ट को हम लोग फिक्स कॉस्ट कह रहे हैं, इन टोटल वो वाकई में फिक्स्ड है, लेकिन पर यूनिट वो वेरी करती है। जब हमने वेरिएबल कॉस्ट के बिहेवियर को समझा तो पता चला कि वेरिएबल कॉस्ट इन टोटल वाकई में वेरिएबल है, लेकिन पर यूनिट वो फिक्स्ड है। जी सर, यस्टरडे हमने ये तक किया था ना, ठीक है बेटा। अब इस कॉस्ट बिहेवियर पढ़ने का कुछ मकसद था, अब उसके लिए हम काम आगे शुरू कर रहे हैं। और आज बेसिक कॉन्सेप्ट में पहले हम लोग डिस्कशन करेंगे कॉस्ट एस्टिमेशन के ऊपर। चलिए बेटा, अब हम लोग कॉस्ट एस्टिमेशंस के ऊपर बातचीत करने जा रहे हैं और कॉस्ट एस्टिमेशन के लिए हमारे पास दो मेथड, पहला method high and low method और दूसरा मेथड रिग्रेशन एनालिसिस, जिसे आप लोग लीस्ट स्क्वायर मेथड भी कहते थे। अब यहाँ हमारा पहला सवाल, सर ये एस्टिमेशन पर हम लोग जाना क्यों चाह रहे हैं? हमारी कॉस्ट Accounting जगह जगह एस्टिमेशन की मोहताज है। कॉस्टिंग में ऐसे बहुत सारे एरियाज हैं जहाँ पर हम प्रिसाइसली काम कर ही नहीं सकते, वहाँ पर फिर मजबूरन हमें अंदाजे लगाने पड़ते हैं, लेकिन प्रोफेशनल तरीके से अंदाजे लगाने पड़ते हैं।
फॉर एग्जांपल, आपके सिलेबस में एक चैप्टर है, नाम है प्रोडक्शन ओवरहेड। वहाँ पे आप अंदाजे लगाना सीखोगे एक यूनिट को बनाने में इलेक्ट्रिसिटी कितनी लग गई, एक यूनिट को बनाने के अंदर फैक्ट्री का रेंट कितना लग गया। हम ये वो फिगर्स हैं जो एग्जैक्ट तो निकाली ही नहीं जा सकती, अंदाजे लगाने पड़ते हैं। इसी तरह से एस्टिमेशन की ज़रूरत हमें एक और जगह पे भी पड़ती है। सम टाइम हमारे क्वेश्चन के अंदर हमें टोटल कॉस्ट गिवन होती है और हमें कोई वर्किंग करने के लिए फिक्स और वेरिएबल कॉस्ट अलग अलग चाहिए होती है। कि टोटल कॉस्ट हमारे हाथ में है, उसका फिक्स पोर्शन अलग चाहिए और उसका वेरिएबल पोर्शन अलग चाहिए। अब इसके लिए फिर हम एस्टिमेशन पर जाते हैं, थोड़ा अंदाज़ा लगाते हैं कि इस टोटल कॉस्ट में कितना हिस्सा हमें फिक्स समझ में आ रहा है और कितना हिस्सा हमें वेरिएबल नज़र आ रहा है। अंदाजे लगाने के लिए जब ये CAF-8 होता था 22 से पहले, तो दो मेथड आपके सिलेबस में थे, दोनों पेपर में पूछे जाते थे। लेकिन अब इनमें एक मेथड जिसका नाम है रिग्रेशन एनालिसिस, पहले ये इसको ले गए नई स्कीम के अंदर, CAF-6 के अंदर MFA में ले गए, और फिर वहाँ से भी इसको इन्होंने सिलेबस में से एलिमिनेट कर दिया है। अब जब CAF-6 2022 में आया था तो इसका 40% पोर्शन स्टेट्स का था, 40%। लेकिन अब जो नया उन्होंने काम निकाला है 23 के अंदर, उसमें स्टेट्स का पोर्शन उन्होंने हटा दिया है। अब थ्योरी है और कुछ प्रैक्टिकल है जो आपको समझने है MFA के अंदर। तो रिग्रेशन अब आपके पास नहीं है, अब आपके सिलेबस में है हाई एंड लो मेथड। जब आप कॉस्ट Accounting के पास पेपर के सवाल अपने तौर पे देखोगे, पूरे पूरे अटेम्प्ट के सवाल, तो आपको कुछ सवालात में नजर आएगा रिग्रेशन से कुछ वर्किंग करके दिखाओ। समझ जाना कि रिग्रेशन पहले पेपर में हुआ करता था, अब ये सिलेबस में से हट चुका है। अब हाई एंड लो मेथड क्या चीज़ है, कैसे काम करता है, इसके लिए हमें एक बार फिर पहले रिकॉल करा दूं, क्योंकि सारा दारोमदार उस समरी पर है जो हमने कल बनाई थी। Fix cost in total fixed है, लेकिन पर यूनिट वो वेरिएबल है, वेरी करती है। वेरिएबल कॉस्ट इन टोटल वो वेरिएबल है, लेकिन पर यूनिट वो फिक्स्ड है। ठीक है सर। अब हम हाई एंड लो मेथड पे काम करने जा रहे हैं। हाई एंड लो मेथड कैसे काम करता है, इसे समझने के लिए हम अपना पहले एक एग्जाम्पल डेवलप कर लेते हैं।
चलिए बेटा, इस वक्त मैंने ये सिंपल सा एग्जाम्पल बनाया है ताकि बेसिक बात आपकी समझ में आ जाए। 5 मंथ्स का डेटा मैंने एज्यूम कर लिया, किसी मंथ प्रोडक्शन कम एज्यूम कर ली, किसी मंथ प्रोडक्शन ज़्यादा एज्यूम कर ली। कम प्रोडक्शन पे मैंने कॉस्ट कम एज्यूम कर ली, ज़्यादा प्रोडक्शन पे मैंने कॉस्ट ज़्यादा एज्यूम कर ली। अब इस क्वेश्चन में एक छोटी सी रिक्वायरमेंट डाल देते हैं। रिक्वायरमेंट ये डाल देते हैं, calculate Estimated cost to produced 12,000 units. अगर किसी महीने हम लोग 12,000 यूनिट्स बनाएं तो अंदाजन हमारी कितनी कॉस्ट लग जाएगी, ये हमने अपना एक रिक्वायरमेंट डाल दिया। 12,000 चीज़ें बनाने में एक्चुअल कॉस्ट कितनी लगेगी वो तो वक्त बताएगा जब वो बनेगी, लेकिन बहरहाल कॉस्ट एंड Management Accounting के अंदर हम लोग फ्यूचर की फोरकास्टिंग भी करते हैं। हम फ्यूचर फोरकास्टिंग के लिए हमसे पूछा जा रहा है कि आप बताइए कि कितनी कॉस्ट आपकी लग जानी चाहिए अगर 12,000 यूनिट आप बनाएं। अब इस एस्टिमेशन को लगाने के लिए मुझे यहाँ पर एक ब्रेकअप चाहिए। ब्रेकअप क्या चाहिए? इस वक्त मुझे क्वेश्चन में टोटल कॉस्ट नज़र आ रही है। ये जो टोटल कॉस्ट नज़र आ रही है ये दो किस्म की नज़र आ रही है। इसमें कुछ कॉस्ट ऐसी है जो फिक्स कॉस्ट है और यकीनन इसी के अंदर कुछ कॉस्ट ऐसी है जो कि वेरिएबल कॉस्ट है। तुम प्रोडक्शन कम करो या ज़्यादा करो, 12,000 बनाओ या 6,000 बनाओ, जो फिक्स वाली कॉस्ट है वो हर मंथ तुम्हारी क्या होगी, फिक्स चल रही होगी। 12,000 बनाने पर भी वही होनी चाहिए, लेकिन जो वेरिएबल कॉस्ट है वो तुम्हारी वेरी कर रही होगी with the level of production. अब इसका ब्रेकअप कैसे बना कि टोटल कॉस्ट के अंदर फिक्स पोर्शन कितना है और वेरिएबल पोर्शन कितना है। अब बेटा ये अंदाज़ा लगाने के लिए हमारे पास एक सिंपल सा मेथड अवेलेबल है, नाम है उसका high and low method. High and low method ये कहता है कि आपके पास जो भी ऑब्जर्वेशंस अवेलेबल हैं उन ऑब्जर्वेशंस में आप दो पॉइंट उठा लो। एक वो पॉइंट उठा लो जहां पर आपकी कॉस्ट मैक्सिमम हो, हाईएस्ट कॉस्ट हो, और एक वो पॉइंट उठा लो जहां पे आपकी कॉस्ट मिनिमम हो, लोवेस्ट हो। इस वक्त जो डेटा मैंने एज्यूम करा है, हाईएस्ट कॉस्ट मुझे मई के मंथ में नजर आ रही है। मैंने कहा चलो यार मई के मंथ को मैं मान लेता हूँ ये मेरा हाई पॉइंट है, और मिनिमम कॉस्ट मुझे नजर आ रही है मार्च में, मैंने कहा ये मेरा लो पॉइंट है। अब इन दो ऑब्जर्वेशन को उठा लो और इनकी मदद से बहुत कुछ प्रिडिक्ट किया जा सकता है। हाई एंड लो मेथड में हम दो स्टेप में काम करते हैं। पहले स्टेप में हम लोग एस्टिमेट करते हैं वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट को, ठीक है सर। अब ये वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट को एस्टिमेट करने के लिए हमें कॉस्ट का बिहेवियर फिर याद करना पड़ेगा।
टोटल कॉस्ट में कुछ पोर्शन फिक्स्ड है, कुछ पोर्शन वेरिएबल है। अगर मैं पहले किसी ऐसी कॉस्ट को ढूंढने की कोशिश करता हूं जो कि प्योर वेरिएबल है, ढूंढना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। क्यों सर? वो कॉस्ट एक जगह पे रुके तो सही, एक जगह पे ठहरे तो सही, तो मैं उसको ढूंढूं। जनवरी में वेरिएबल कॉस्ट कुछ और है, फरवरी में कुछ और है, मार्च में कुछ और है। लेकिन जो कॉस्ट जनवरी में भी वही है, फरवरी में भी वही है, मार्च में भी वही है, उसको मैं ढूंढ सकता हूँ। और जो कॉस्ट फिक्स्ड है वो दो है, दो, या तो fix cost in total fixed है या फिर variable cost per unit fixed है। हमने वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट का बिहेवियर समझा था कि भाई ये बाय नेचर फिक्स्ड होनी चाहिए। अगर variable cost per unit fixed होती है तो इसके लिए आप पहले उठा लो हाई पॉइंट। आपका हाई पॉइंट ये बताता है कि अगर आप 8000 यूनिट बनाओ तो आपकी टोटल कॉस्ट 90,000 तक की लग जाएगी। और आपका लो पॉइंट ये बताता है कि अगर आप 2000 यूनिट बनाओ तो आपकी टोटल कॉस्ट 30,000 तक की लग जाएगी। अब आप इन दोनों के दरमियान डिफरेंस ले लो। अगर आप 6000 यूनिट ज़्यादा बनाओ तो आपकी जो टोटल कॉस्ट है वो बढ़ जाएगी, और कितने से बढ़ जाएगी? 60,000 से बढ़ जाएगी। अगर मैं 2000 के मुकाबले में 8000 चीज़ें बनाऊं, यानी 6000 चीज़ें ज़्यादा बनाऊं, तो मेरी टोटल कॉस्ट में 60,000 का इंक्रीज आ रहा है। अब ये बताओ, 6000 चीज़ें ज़्यादा बनाने पर फिक्स कॉस्ट बढ़ेगी? सर तुम 6000 बनाओ, 2000 बनाओ, इवन ना भी बनाओ, फिक्स कॉस्ट तो हर हाल में इन टोटल लगनी लगनी है। ज़्यादा चीज़ें बनाने पर जो कॉस्ट बढ़ जाएगी वो कौन होगी? वो वेरिएबल कॉस्ट। कल की एग्जांपल याद करो, अगर वेडिंग फंक्शन में मेहमानों को बुला लेंगे तो टोटल रेंट नहीं बढ़ेगा, क्या बढ़ जाएगा? खाने के पैसे बढ़ जाएंगे, और खाने के पैसे हमारी वेरिएबल कॉस्ट है, ठीक है। और जो वेरिएबल कॉस्ट है पर यूनिट वो क्या होती है? वो फिक्स्ड होती है। अगर मैं वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट मालूम करना चाहता हूं तो मैं एक सिंपल सा काम कर सकता हूं, डिफरेंस इन कॉस्ट को आप डिवाइड करवा दें डिफरेंस इन यूनिट से।
डिफरेंस इन कॉस्ट आ रहा है 60,000 और डिफरेंस इन यूनिट्स वो आ रही है 6,000। 6,000 चीज़ें ज़्यादा बनाने पर हमारी टोटल कॉस्ट 60,000 रुपए से बढ़ गई। जो कॉस्ट बढ़ जाए वो वेरिएबल होती है और जो वेरिएबल होती है पर यूनिट वो कांस्टेंट होती है। इससे हमारा एक अंदाज़ा लग गया कि हमारे पास बनने वाली एक चीज़ में वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट कितनी लग रही है, 10 रुपए पर यूनिट। अगर बनने वाली हर चीज़ में वेरिएबल कॉस्ट 10 रुपए पर यूनिट की लग रही है तो अब आप इसकी मदद से एक और चीज़ को एस्टीमेट कर सकते हो, वो है फिक्स कॉस्ट। और अब हम fix cost in total per month को एस्टीमेट करने जा रहे हैं। फिक्स्ड कॉस्ट पर मंथ, हमारी हर महीने फिक्स कॉस्ट कितनी होती है उसको हम एस्टीमेट करने जा रहे हैं। और फिक्स कॉस्ट पर मंथ हमारी क्या होनी चाहिए, वो फिक्स्ड होनी चाहिए। आप कम काम करो, ज़्यादा काम करो, इवन काम ना भी करो, आपकी फिक्स कॉस्ट हर हाल में फिक्स रहनी चाहिए। अब आप जिस पॉइंट पे चाहे प्रूफ कर लो, फिक्स कॉस्ट हर जगह पे सेम निकलनी चाहिए। लेकिन क्योंकि हम हाईएस्ट लो मेथड पे काम कर रहे हैं और हम दो चीज़ों को बेस करके चल रहे हैं, हाईएस्ट और लोएस्ट पॉइंट, आप उन्हीं दोनों को उठा लो। हमारा लोएस्ट पॉइंट था 2000 यूनिट और हमारा हाईएस्ट पॉइंट था 9000 यूनिट, 8000 यूनिट। अब आप चाहे 2000 बनाओ या 8000 बनाओ, आपकी टोटल कॉस्ट दोनों जगह पे फिक्स वाली सेम होनी चाहिए। आप फिक्स कॉस्ट को कैसे एस्टीमेट करें? हम बेटा फिक्स कॉस्ट को एस्टीमेट करने के लिए अगर थोड़ा सा कॉमन सेंस इस्तेमाल कर लो, जिसकी हम कल भी बात कर रहे थे, ठीक है सर, वो क्या है सर? टोटल कॉस्ट में दो पोर्शन है, कुछ फिक्स्ड है कुछ वेरिएबल है। हम आपको टोटल कॉस्ट सवाल में पता है, क्या हम वेरिएबल कॉस्ट मालूम कर सकते हैं? यस सर। एक शर्ट बनाऊंगा 100 रुपए का कपड़ा, दो शर्ट बनाऊंगा 200 रुपए का कपड़ा, पांच शर्ट बनाऊंगा 500 रुपए का कपड़ा। तो यहाँ पे टोटल वेरिएबल कॉस्ट को ढूंढा जा सकता है। अगर टोटल कॉस्ट में से टोटल वेरिएबल कॉस्ट हटा दूं, वो किसके बराबर आ जाएगा? वो फिक्स कॉस्ट के बराबर आ जाएगा। तो अब इसके लिए मैं पहले उठा रहा हूँ टोटल कॉस्ट। इन दोनों पॉइंट पर हमारी टोटल कॉस्ट क्या है?
अगर मैं 2000 चीज़ें बनाता हूँ तो मेरी टोटल कॉस्ट लग रही थी 30,000, और अगर मैं 8,000 यूनिट बना रहा था तो मेरी टोटल कॉस्ट लग रही थी 90,000। अब इसमें से मैं लेस करवाने जा रहा हूँ टोटल वेरिएबल कॉस्ट को। किसको बाबू? टोटल वेरिएबल कॉस्ट को। अब टोटल वेरिएबल कॉस्ट को कैसे हटाऊं? इतना मुझे पता है इसका जो बिहेवियर है वो प्योर वेरिएबल है। टोटल वेरिएबल कॉस्ट प्रोडक्शन पे डिपेंड करती है। अगर प्रोडक्शन कम होगी तो टोटल वेरिएबल कॉस्ट भी कम लगेगी, अगर प्रोडक्शन ज़्यादा होगी तो टोटल वेरिएबल कॉस्ट भी ज़्यादा लगेगी। अगर मैं 30,000 चीज़ें बनाऊं, सॉरी 2,000, अगर मैं 2,000 यूनिट बनाऊं या 8,000 यूनिट बनाऊं, इन दोनों जगह पे मुझे पता है मैं जब भी चीज़ बनाता हूँ मेरी वेरिएबल कॉस्ट 10 रुपए पर यूनिट की लग जाती है। ये हमारा बिहेवियर है, ये है हमारा बिहेवियर जिसको पकड़ के हम चीज़ों को एस्टिमेट करने की कोशिश कर रहे हैं। अगर मैं 2000 चीज़ें बनाता हूँ तो 10 रुपए वाला मटेरियल कितनी बार लगेगा? 2000 दफ़ा लगेगा और टोटल 20,000 रुपए का लगेगा। अगर मैं 8,000 चीज़ें बनाता हूँ तो 10 रुपए वाली वेरिएबल कॉस्ट 8,000 दफ़ा लगेगी और टोटल 80,000 की लगेगी। अब गौर से देखो, कम चीज़ें बनाने पे वेरिएबल कॉस्ट कम है 20,000, ज़्यादा बनाने पर ज़्यादा है 80,000, लेकिन पर यूनिट क्या है वो कांस्टेंट है। तो variable cost per unit remains constant, दोनों जगह पर वो 10-10 रुपए है, लेकिन इन टोटल वो वेरी कर रही है, कम पे कम है और ज़्यादा पे ज़्यादा है। अब अगर मैं टोटल कॉस्ट में से टोटल वेरिएबल कॉस्ट को हटा दूं तो हमारी फिक्स कॉस्ट बाहर निकल आएगी 10,000। अब ये हमने एस्टिमेट कर लिया कि हमारी फिक्स कॉस्ट पर मंथ वो है 10,000। कम चीज़ें बनाओ, ज़्यादा चीज़ें बनाओ, 10,000 पर मंथ आपकी फिक्स कॉस्ट है। जब हमने ये सारी इंफॉर्मेशन को एस्टिमेट कर लिया तो इसकी मदद से अब हम लोग एक फंक्शन डिराइव कर सकते हैं जिसे हम कहते हैं कॉस्ट फंक्शन। ठीक है बेटा, इसको हम कहते हैं कॉस्ट फंक्शन। कॉस्ट फंक्शन क्या है? Y equal to A plus B x। ये वही आपका स्लोप वाला फॉर्मूला मैंने लिखा है, y equal to A plus B x, where Y equal to total cost. हमारी जो टोटल कॉस्ट है वो बराबर है ए के। अब ए क्या चीज़ है? ए है हमारे लिए fixed cost per month. B क्या चीज़ है? ये है वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट। और एक्स हमारे लिए क्या है? Number of unit. अगर जो फिगर हमने अभी ढूंढी है उसके मुताबिक हमारी जो टोटल कॉस्ट है वो बराबर है 10,000 की फिक्स कॉस्ट प्लस 10 रुपए ऑफ एक्स। आप चीज़ें कम बनाओ या चीज़ें ज़्यादा बनाओ, 10,000 रुपए की फिक्स कॉस्ट पर मंथ तो आपकी लगनी लगनी है। यानी कम चीज़ें बनाने पर भी 10,000 रुपए लगने, ज़्यादा बनाने पर भी 10,000 तो लगने ही लगने, प्लस वेरिएबल भी लगने। और जो वेरिएबल लगने वो 10 रुपए के हिसाब से लगने। देखो ये मैं वही लिख रहा हूँ, मेहमान कम बुलाओ मेहमान ज़्यादा बुलाओ, 10,000 रुपए का शादी हॉल का रेंट तो देना ही देना है, प्लस जितने मेहमान बुलाओगे एक्स, उसके हिसाब से 10 रुपए का खाना भी खिलाना है। अब जितने मेहमान हो 10 रुपए से मल्टीप्लाई कर लो, खाने की कॉस्ट निकल आएगी, प्लस शादी का किराया, हॉल का किराया तुमने देना ही देना था, प्लस कर लो तो आपके फंक्शन की टोटल कॉस्ट सामने आ जाएगी। अब मालूम क्या करना था, 12,000 यूनिट अगर बनाएं तो एस्टीमेट करके बताओ हमारी टोटल कॉस्ट कितनी लगेगी। तो बेटा टोटल कॉस्ट कितनी लगेगी, अब इसके लिए हम एस्टीमेशन कर रहे हैं। 12,000 बनाने पर भी फिक्स कॉस्ट वही लगेगी 10,000 की, प्लस क्या लगेगा, 10 रुपए के हिसाब से वेरिएबल कॉस्ट लगेगी, और कितने यूनिट पे लगेगी, 12,000 यूनिट पे लगेगी। अगर मैं 12,000 बनाता हूं तो 10,000 की फिक्स कॉस्ट लगेगी, 1,20,000 की वेरिएबल कॉस्ट लगेगी, और हमारी टोटल कॉस्ट 1,30,000 की लग जानी चाहिए। कौन कहता है सर? एस्टीमेट कहता है, हमारा अंदाजा कहता है कि अगर सब कुछ वही हो रहा है जैसा होता हुआ आ रहा है तो हमारी 1,30,000 की टोटल कॉस्ट लग जानी चाहिए। हमारे सिलेबस में एक चैप्टर है, मैंने ही पढ़ाना है, नाम है उसका टारगेट कॉस्टिंग। जानते ना जैपनीज अप्रोच, नई प्रोडक्ट को कितने में बनाकर मार्केट में लेकर आए, अच्छा मोबाइल भी होना चाहिए, सस्ता भी होना चाहिए। इंट्रोडक्शन में समझाया था मैंने आपको। उस वक्त हम लोग जगह जगह इस टेक्निक को इस्तेमाल करते हैं, हाई एंड लो मेथड को। कि सर नई प्रोडक्ट को बनाने के लिए फिक्स्ड पोर्शन कितना लगेगा और वेरिएबल पोर्शन कितना लगेगा।
तो फौरी तौर पे तो ऐसा नहीं होगा कि हम जो प्रैक्टिस शुरू करेंगे उसमें जगह जगह हाई एंड लो की ज़रूरत पड़े, लेकिन आगे इसकी ज़रूरत पड़ेगी। तो हमने शुरू के बेसिक कॉन्सेप्ट में ही इस मेथड को भी देख लिया कि ये हाई एंड लो मेथड किस तरीके से काम करता है। जी सर जी, सबकी समझ में आ गया सब क्या है कि हमारा हाई एंड लो मेथड। अब बेटा यहाँ तक आने के बाद बेसिक कॉन्सेप्ट इसी हद तक हमारे कंप्लीट हो गए। अब हमें स्टार्ट करना है अपने सिलेबस को, और सिलेबस में मैंने बताया था कि हमारे दो चैप्टर हैं जो इन्वेंट्री से रिलेटेड हैं। एक है इन्वेंट्री वैल्यूएशन और एक है Inventory Management. Inventory Management से हम लोग बातचीत शुरू करने जा रहे हैं, और Inventory Management से बातचीत शुरू करने की पहली वजह, एक तो इसके बारे में आपने पहले कुछ नहीं पढ़ा हुआ, थोड़ा आपका इंटरेस्ट डेवलप हो, और ये कंपैरेटिवली ज़्यादा आया है पेपर के अंदर वैल्यूएशन के मुकाबले। वैल्यूएशन तो अब आना शुरू हुआ है। चलिए बेटा काम शुरू करते हैं इस मामला के ऊपर। Inventory Management का चैप्टर हमारे सिलेबस में डिसीजन मेकिंग में रखा गया है, ये बात जहन में रखिएगा। आपने कहा सर माजिद अभी तो कॉस्टिंग शुरू भी सही तरह नहीं हुई है, आप डायरेक्ट हमें सबसे मुश्किल काम पे लेकर आ गए डिसीजन मेकिंग। हाँ बेटा, रखा तो डिसीजन मेकिंग के अंदर है। अभी आप देखना हम लोग इसमें जगह जगह कुछ डिसीजन लेंगे जो अभी आप थोड़ी देर में लेने के काबिल भी हो जाओगे। इन्वेंट्री की जब हम मैनेजमेंट की बातचीत कर रहे हैं तो यहाँ पे हम दो किस्म की इन्वेंट्री की बात कर रहे हैं। लोग या तो रॉ मटेरियल को परचेज करके इस्तेमाल करते हैं या फिर फिनिश गुड को परचेज करके सेल करते हैं। हम यहाँ पे दोनों किस्म की इन्वेंट्री की बात कर रहे हैं। आप चाहे रॉ मटेरियल को परचेज करके इस्तेमाल करो या आप फिनिश गुड को परचेज करके सेल करो, इन्वेंट्री आ रही है, जा रही है, बच रही है, इस्तेमाल हो रही है। हमारे पास इसको कंट्रोल में रखने का तरीका क्या है? कल मैंने आपको लिखवाया था purpose of cost and management accounting. तीन नाम कहा था, रट लो किसी को भी भरम मारने के लिए। क्या नाम थे भाई? Planning, controlling and decision making. ये तीन काम है। चीज़ों को कंट्रोल करने के बहुत सारे तरीके होते हैं, ठीक है। उनमें एक तरीका ये भी होता है कि आप इन्वेंट्री के हवाले से कुछ क्या बनाओ, कंट्रोलिंग एक्शन लो, और जो भी कंट्रोलिंग एक्शन आप लोगे वो आपकी इन्वेंट्री को कंट्रोल करने में आपकी मदद करेंगे। कंट्रोल करने के लिए एक तरीका ये भी अडॉप्ट किया जाता है कि हम लोग डिसीजन मेकिंग करते हैं, सॉरी डॉक्यूमेंटेशन करते हैं। जितने ज़्यादा डॉक्यूमेंट करोगे, अकबर भाई जरा मार्क्स तो देखिएगा, जितने ज़्यादा डॉक्यूमेंटेशन करोगे इतना ज़्यादा चीज़ें तुम्हारे कंट्रोल में आ जाएगी। समझाने के लिए रफ सा प्रैक्टिकल एग्जांपल, अभी अकबर भाई आए हुए थे, आप लोगों की फिजिकल अटेंडेंस ले रहे थे, ठीक है। मान लें एक लम्हे को आप सब लोग ईमानदारी से अपने कार्ड स्वैप करके आए हो, यानी अटेंडेंस लिस्ट के अंदर आपका नाम आ चुका है आपके हिसाब से, लेकिन और बेहतर तौर पे आपको कंट्रोल करने के लिए कि कोई बच्चा भी बगैर हमारे जाने बगैर या पूछे बगैर क्लास में ना बैठ जाए, वो क्लास में फिजिकली खुद भी आए, कार्ड भी स्वैप करवा रहे हैं आपको कंट्रोल करने के लिए, क्लास में खुद अटेंडेंस भी लेने आ गए आपको कंट्रोल करने के लिए। अब उसके बाद जो आपकी एक अटेंडेंस की लिस्ट फाइनल होगी वो थोड़ी सी रिलायबल होगी कि वाकई में हर वो बच्चा जो TSA में आया और क्लास में मौजूद था वो हमारी लिस्ट के अंदर मौजूद है, चाहे उसने पैसे दिए ना दिए वो अलग बात है, वो हमारी लिस्ट में मौजूद है। इसी तरीके से इन्वेंट्री को कंट्रोल करने के लिए हम लोग कुछ डॉक्यूमेंट का सहारा लेते हैं। वो इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स हैं, उनका जिक्र सवालात में कहीं ना कहीं आता रहता है। तो पहले ज़रा इनके बारे में थोड़ा इंट्रोडक्शन ले लें। Important documents for controlling inventory. मैं लिख रहा हूँ, कलर ब्लाइंड मैं हो रहा हूँ या आपको ये सब आपको ब्लैक नजर आ रहा है, रेड है? कहाँ से रेड है? दूर से आपको रेड लग रहा है, यहाँ मैं रेड दिख रहा हूँ, मुझे ब्लैक दिख रहा है यार। चलो चलिए दोस्त, इन्वेंट्री को कंट्रोल करना है, क्योंकि हमारे सिलेबस में ज़्यादा काम मैन्युफैक्चरिंग कंपनी का है, तो मैं ज़रा प्रोडक्शन के हवाले से, मटेरियल के हवाले से बात ज़्यादा कर लेता हूँ।
फैक्ट्रीज में मटेरियल आता रहता है, इस्तेमाल होता रहता है, बचता रहता है। ज़रूरत है इसको प्रॉपरली डॉक्यूमेंट किया जाए। कहाँ से आया मटेरियल, क्यों आया, कितना आया, किसने इस्तेमाल करा, किस काम में इस्तेमाल करा, कितना बचा हुआ है, इस सारी चीज़ों के लिए कुछ डॉक्यूमेंट बनते हैं। मटेरियल इस्तेमाल करना है प्रोडक्शन डिपार्टमेंट ने, लेकिन मटेरियल जब आता है प्रोडक्शन डिपार्टमेंट को फौरी तौर पे हैंडओवर नहीं किया जाता। अच्छा सर, क्या करते हैं इसके लिए? दो तीन डिपार्टमेंट हैं, ये इसके अंदर इन्वॉल्व होते हैं। अगर मटेरियल परचेज करके फौरी तौर पे प्रोडक्शन डिपार्टमेंट को दोगे तो मटेरियल मिस यूज भी हो सकता है। ठीक है, चलो एग्जाम्पल रफली समझो। हमारी गारमेंट फैक्ट्री है, हमें कोई ऑर्डर मिला, हमें 10,000 शर्ट बनाकर देनी है। हम 10,000 शर्ट बनाकर देने के लिए कपड़ा चाहिए। हमने किसी सप्लायर से कपड़ा परचेज करा, सारा कपड़ा हमने अपनी लेबर को दे दिया। क्या बोला, कपड़ा अपने पास रखो, 2 महीने में 10,000 शर्ट इस कपड़े से तैयार कर लेना। लेबर ने काम शुरू कर दिया, शदीद गर्मी पड़ रही, लेबर को पसीना आ रहा। अब उनके पास हैंडकरचीफ, रुमाल वगैरह तो है नहीं, कपड़ा बहुत है उनके पास, जैसे डेटा बहुत है, ठीक है, तो कपड़ा बहुत है उनके पास। उन्होंने क्या करा, वो कपड़ा जो प्रोडक्शन के कामों के लिए आया था निकाला, अपने पर्सनल यूज में ले लिया। जब कपड़ा खत्म हुआ, पता चला जिस कपड़े से 10,000 शर्ट बनकर निकलनी थी, सिर्फ 8,000 शर्ट बन के निकली। अब मैनेजमेंट परेशान, बाकी 2,000 शर्ट के बराबर कपड़ा कहाँ चला गया। ठीक है सर, ये वही कल वाली बात, वो मल्टीमीडिया का मेन्यू बार बार आ रहा जा रहा था, आ रहा जाता, फिर रुक गया। ठीक है, ये मेन्यू आ रहा था ना बार बार मल्टीमीडिया का, खुद ही आ रहा था, मैं कुछ भी नहीं कर रहा, तो मैंने उसको ओके भी कर दिया, फिर गायब हो गया, फिर अब चला गया। ये देख लीजिएगा जरा। अच्छा सर जी, अब एहसास हुआ सारा मटेरियल एक साथ नहीं दे देना चाहिए था किसको, प्रोडक्शन डिपार्टमेंट को। ठीक है, जितनी ज़रूरत हो इतना दो ताकि चीज़ हमारे कंट्रोल में रहे। तो फिर इसको रखे कहाँ पर? रखने के लिए फिर एक सेपरेट डिपार्टमेंट बनाते हैं, उसका नाम होता है स्टोर डिपार्टमेंट। हर किस्म का material, direct material, indirect material जब फैक्ट्री में आता है, मान लो इस कमरे में रख दिया जाता है, इस कमरे का नाम है स्टोर डिपार्टमेंट। घर में स्टोर बना हुआ होता है, ठीक है, जिस सामान की फिलहाल ज़रूरत नहीं है इस कमरे में रख दो, ज़रूरत के वक्त निकाल के इस्तेमाल कर लो। और कुछ लोगों को रेस्पॉन्सिबल कर देते हैं कि आप स्टोर डिपार्टमेंट के इंचार्ज है, अपनी कस्टडी में इस मटीरियल को रखें। लेकिन अगर मटेरियल यहाँ रखा हुआ है तो परचेज कौन करेगा? परचेज हमने नहीं करना है, परचेज करने वाले लोग अलग होते हैं, वो होता है परचेज डिपार्टमेंट। परचेज डिपार्टमेंट का आजकल जो मॉडर्न नाम है वो है प्रोक्योरमेंट डिपार्टमेंट। ठीक है सर, आजकल प्रैक्टिकल लाइफ में प्रोक्योरमेंट डिपार्टमेंट ज़्यादा चल रहा है। पास पेपर के पुराने सवाल देखोगे तो परचेज डिपार्टमेंट का वर्ड नजर आएगा, करंट सवाल देखोगे तो प्रोक्योरमेंट डिपार्टमेंट का वर्ड आजकल एग्जामिनर इस्तेमाल कर रहे हैं।
हर किस्म का मटेरियल परचेज करना परचेज डिपार्टमेंट का काम है, परचेज करने के बाद स्टोर करना स्टोर डिपार्टमेंट का काम है, और कंज्यूम करना वो प्रोडक्शन डिपार्टमेंट का काम है। चलो अब यहाँ पर इस कमरे में बेशुमार किस्म के मटेरियल रखे हुए, कुछ मटेरियल ख़त्म होते जा रहे हैं, अब उनकी ज़रूरत है। स्टोर डिपार्टमेंट गया परचेज डिपार्टमेंट के पास जाके बोल रहा है भाई मटेरियल ख़त्म होता जा रहा है, जाओ खरीद के ले आओ। उसने बोला भाई ओरल कहने से तो परचेज करके नहीं लाऊंगा, कल को मैं तुम्हारे कहने से मटेरियल खरीद के ले आया और तुम मुकर गए, मैंने तो नहीं मंगवाया था, इतना तो नहीं मंगवाया था, ऐसा तो नहीं मंगवाया था, इस क्वालिटी का तो नहीं मंगवाया था, इतनी क्वांटिटी तो नहीं मंगवाई थी। कौन जिम्मेदारी लेगा? लिख कर दो, ना सिर्फ लिख कर दो बल्कि अपने किसी सीनियर से सिग्नेचर करवा के भी दो, जो इस बात की जिम्मेदारी ले ये ट्रांजैक्शन मेरे कहने पर हो रही है। इस मौके पर स्टोर डिपार्टमेंट फिर एक डॉक्यूमेंट बनाता है, उस डॉक्यूमेंट का नाम होता है store requisition form. Store requisition form, requisition कहते हैं रिक्वेस्ट करने को। ये एक ऐसा फॉर्म होता है, एक ऐसा डॉक्यूमेंट होता है जिस पर स्टोर डिपार्टमेंट परचेज डिपार्टमेंट से रिक्वेस्ट करता है कि अब ये वाला मटेरियल खरीद लो, इतनी क्वांटिटी में खरीद लो, इस क्वालिटी का खरीद लो, इस काम के लिए खरीद लो, इस कलर में खरीद लो, और उस पर सिग्नेचर कर देता है स्टोर डिपार्टमेंट का मैनेजर या इंचार्ज। अब जैसे ये डॉक्यूमेंट इनको मिला, इन्होंने अपना काम शुरू कर दिया। जो अच्छी कंपनीज होती हैं वो अपनी परचेजिंग करते हैं अपने ऑफिशियल सप्लायर से। वो राह चलते हर आदमी से परचेजिंग नहीं करते कि किसी भी सप्लायर से हमने चीज़ को परचेज कर लिया। ठीक है सर, ठीक है सर। तो क्या करते हैं सर, अगर इनके ऑफिशियल सप्लायर हैं तो फिर ये लोग उनको ऑर्डर दे देते हैं, क्योंकि उनसे सारे टर्म्स एंड कंडीशन पहले से तय हुए हुए होते हैं। लेकिन अगर ऑफिशियल सप्लायर नहीं है, मार्केट में सर्वे करो, कोई एतबार का सप्लायर ढूंढो, उससे कोटेशन लो, प्राइस निगोशिएट करो, टर्म्स एंड कंडीशन डिसाइड करो, फिर उसके बाद जाके उसको ऑर्डर प्लेस करो। तो बहरहाल किसी ना किसी सप्लायर को आप ऑर्डर प्लेस करोगे। जब आप ऑर्डर दोगे तो सप्लायर फिर ये कहेगा सर ऑर्डर मुझे जिन टर्म्स एंड कंडीशन पे दिया जा रहा है, मेरी रिक्वेस्ट है इन सारी टर्म्स एंड कंडीशन को किसी डॉक्यूमेंट के ऊपर लाया जाए, क्योंकि कल को मैं अगर ये सारा मटेरियल आपके लिए अरेंज करके ले आया और आपने भी वही कहानी कर दी मेरे साथ, हमने तो नहीं मंगवाया था, ये वाला तो नहीं मंगवाया था, इतना सारा तो नहीं मंगवाया था, इस क्वालिटी का तो नहीं मंगवाया था, तो जिम्मेदारी कौन लेगा? तो भाई सारे टर्म्स एंड कंडीशन को एक डॉक्यूमेंट पे लिखा जाता है। उस डॉक्यूमेंट का नाम हमारा होता है purchase order form.
नहीं बेटा, परचेज ऑर्डर फॉर्म ये हम सप्लायर के लिए बना रहे हैं। देखिए आप नाम कुछ भी रख लें, पर्पस एक ही है। पर्पस क्या है? स्टोर डिपार्टमेंट रिक्वेस्ट कर रहा है परचेज डिपार्टमेंट से कि हमारे लिए मटेरियल को अरेंज करके ले आओ। नाम तो एक नहीं, परचेज ऑर्डर अलग है। अगर उसका नाम परचेज रिक्विजिशन कर भी दोगे, जब भी रिक्वेस्ट किसकी तरफ से आ रही है, अगर देखा जाए तो मतलब एक ही निकल रहा है। परचेज रिक्विजिशन भी वही होता है कि परचेज की रिक्वेस्ट है, किसकी तरफ से आ रही है? स्टोर डिपार्टमेंट की तरफ से। अगर आपने किसी बुक में दो नाम अलग अलग लिखे हुए देखे तो मुझे भी बताइएगा ताकि डिफरेंस डिस्कस किया जा सके। नहीं नहीं सर, वो अलग था, मैं अभी आप बहुत आगे चले गए, आप आगे चलेंगे बहुत, ठीक है। अभी आएगा नाम एक और सही है। आपने मुझे याद है लास्ट टाइम कॉस्टिंग ज्वाइन किया था, फिर आपने ड्रॉप कर दिया था कि हमारा सर टाइम टेबल क्लैश कर रहा है, ठीक है। अभी आते हैं सर, सब नाम एक साथ लिखवा दूँ पहले मैं, और सर कोई मेरी मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई, मैं भी इंसान हूँ, ठीक है। आगे चलते हैं। चले भाई, अब हमने सप्लायर को एक कॉपी दे दी, सप्लायर ने हमारे लिए मटेरियल को अरेंज करना शुरू कर दिया, ठीक है सर। अब इसमें क्या होगा? नंबर वन सर, अगर सप्लायर मैन्युफैक्चरिंग सप्लायर है तो आपके लिए ये मटेरियल बनाकर लाएगा, और अगर वो ट्रेडिंग सप्लायर है तो आपके लिए मटेरियल खरीद के लाएगा, ठीक है सर। बहरहाल वो मटेरियल लेकर आएगा। जब वो मटेरियल लेकर आएगा और फैक्ट्री के अंदर एंटर होने की कोशिश करेगा, तो ये फैक्ट्री है, ऐसा नहीं होता कि कुछ भी चीज़ आप इसमें लेकर आ जाओ और लेकर चले जाओ। इसके लिए क्या करना पड़ता है सर? इसके लिए सर हमारे पास एक डिपार्टमेंट बनता है, उसका नाम होता है गेट डिपार्टमेंट। जब प्रैक्टिकल लाइफ में फैक्ट्री आप भी देखोगे तो देखना फैक्ट्री के गेट के साथ एक कमरा बना होता है, गेट डिपार्टमेंट। जो भी चीज़ फैक्ट्री में आ रही है या जा रही है उसका बाकायदा रिकॉर्ड लिखा जाता है। अब फैक्ट्री के अंदर मटेरियल या सप्लायर कुछ सामान लेकर आ रहे हैं, उस वक्त भी एक डॉक्यूमेंट बनता है। उस डॉक्यूमेंट को नॉर्मली हम कहते हैं गेट इनवर्ट पास।
गेट इनवर्ड पास इस बात का रिटन डॉक्यूमेंट है कि कुछ सामान फैक्ट्री के अंदर दाखिल हुआ है। ठीक है सर, ये कहलाता है गेट इनवर्ड पास। ठीक है मिस, आपका सामान मुझे अब समझ में आया। ठीक है मिस, आप सही कह रहे थे, ज़रा एक नाम ज़रा चेंज कर देना, अब तो टैब है, आसानी है, मैंने कुछ लिखा ही नहीं था। यहाँ पे वर्ड कर देना परचेज रिक्विजिशन फॉर्म। ठीक है सर, यहाँ पे वर्ड कर देना परचेज रिक्विजिशन फॉर्म। पर्पस वही है कि हम लोग स्टोर डिपार्टमेंट से की तरफ से रिक्वेस्ट की जा रही है परचेज डिपार्टमेंट से कि आप हमें मटेरियल परचेज करके ला के दे दें, इसे हम कहते हैं परचेज रिक्विजिशन फॉर्म। चलें, गेट इनवर्ड पास भी बन गया, मटेरियल अंदर दाखिल हुआ। अब ये मटेरियल लेकर पहुंचे हम स्टोर डिपार्टमेंट के पास, जहां पर इसको उतार के रखा जाएगा। लेकिन ऐसा नहीं करते कि पूरी गाड़ी खाली कर ली, सब उतार के सामान रख लिया, फिर चेक कर रहे हैं। प्रॉपरली करने के लिए क्या करते हैं सर, किसी प्रोडक्शन डिपार्टमेंट के आदमी को बुलवा लिया, किसी परचेज डिपार्टमेंट के आदमी को बुलवा लिया, और क्या बोला, भाई जो सामान सप्लाई लेकर आया है जरा इसको रेंडमली चेक कर लो, क्वांटिटी चेक कर लो, क्वालिटी चेक कर लो, चीज़ सही है या नहीं है। हमने दो तीन डब्बे खुल के देखे, क्या बोला, हाँ यार ये वही चीज़ है जो हमने मंगवाई थी, सही लग रही है। हम सारा सामान उतरवा के हमने स्टोर डिपार्टमेंट के अंदर रख लिया। जब स्टोर डिपार्टमेंट के अंदर सारा सामान हमने रख लिया, ठीक है, तो अब सप्लायर का जो आदमी सामान लेकर आया था वो हमें एक डॉक्यूमेंट देगा और बोलेगा इस पर सिग्नेचर कर दें। उस डॉक्यूमेंट को अमूमन हम कहते हैं डिलीवरी नोट। डिलीवरी नोट इस बात की रिटर्न कंफर्मेशन है कि सप्लायर की तरफ से सामान हमें डिलीवर हो चुका है। कि मैं वही बात कर रहा हूँ, घर में कोई कोरियर आता है, नॉर्मली जो रिसीव करता है क्या बोलता है, कोरियर बॉय क्या जरा इस पर सिग्नेचर कर दो ताकि उसका रिकॉर्ड कंप्लीट हो जाए, वो अपने ऑफिस में बता सके सामान मैंने इस पर्सन को डिलीवर कर दिया था। जब सामान डिलीवर हो गया, अब यहाँ से स्टोर डिपार्टमेंट का काम शुरू होता है। स्टोर डिपार्टमेंट अभी सारे सामान को थॉरोली चेक करेगा, कोई चीज़ डैमेज तो नहीं आ गई है, सब स्टैंडर्ड तो नहीं है। मुतमईन होने के बाद अब वो एक इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट रेज करेगा और अब स्टोर डिपार्टमेंट जो डॉक्यूमेंट बनाएगा उसे हम कहते हैं goods received note. Short form में उसे कहा जाता है GRN, goods received note. Good received note इस बात की रिटर्न डॉक्यूमेंटेशन है कि ये सामान ऑफिशियली अब हमने रिसीव कर लिया, ये हमारा सामान है।
गुड रिसीप्ट नोट की एक कॉपी अकाउंट्स डिपार्टमेंट को भी भिजवाई जाती है। तो उन्हें क्यों भिजवाते हैं? आप लोग प्रैक्टिकल लाइफ में एक एंट्री बनाते हो, purchases debit account payable credit. ये एंट्री GRN बनने के बाद बनती है। गुड रिसीप्ट नोट की कॉपी आ गई तो अकाउंट्स डिपार्टमेंट क्या बोलते हैं, अच्छा ये सामान अब ऑफिशियली हमने परचेज कर लिया है। वो परचेजेस डेबिट पेबल की एंट्री डाल देता है और कंडीशन के मुताबिक जो भी उसने टर्म्स एंड कंडीशन के मुताबिक पेमेंट करनी होती है वो पेमेंट कर देता है। अब यहाँ पर मटेरियल स्टोर डिपार्टमेंट में तो आ चुका है। अब हमने प्रोडक्शन डिपार्टमेंट को बता दिया, सर आपका रिक्वायर्ड मटेरियल हमारी कस्टडी में आ चुका है, जब जब आपको चाहिए हो रिक्वेस्ट करके हमसे ले सकते हैं। आज प्रोडक्शन डिपार्टमेंट का आदमी आ गया, सर 100 kg material दे दो। मैंने कहा वर्बल कहने से तो नहीं मिलेगा। उसने कहा भाई क्यों, वर्बल कहने से क्यों नहीं मिलेगा? मैंने कहा सर वर्बल कहने से इसलिए नहीं मिलेगा कि मेरे पास 2000 kg आए, इसका डॉक्यूमेंट बना हुआ है, कल को मुझसे पूछा जाएगा कहाँ गए ये 2000 kg, तो क्या मैं ये बताऊं 100 वो ले गया 50 वो ले गया? मुझे भाभी कोई डॉक्यूमेंट्री एविडेंस होना चाहिए ना किसको दिया, ताकि बाद में उससे पूछा जाए तूने उसका क्या किया। मैंने कहा जाओ अपने किसी प्रोडक्शन मैनेजर या प्रोडक्शन सुपरवाइजर से कोई डॉक्यूमेंट साइन करवा के लेकर आओ। अब प्रोडक्शन डिपार्टमेंट की तरफ से हमें रिक्वेस्ट आएगी, उसे कहा जाएगा store requisition form. Store requisition form के अंदर प्रोडक्शन डिपार्टमेंट स्टोर डिपार्टमेंट से रिक्वेस्ट करेगा कि मटेरियल हमें दे दें, और इस सबसे बड़ी बात इसके ऊपर कोई सिग्नेचर होने चाहिए किसी अथॉरिटी के, जिसके पास ये राइट हो कि वो चीज इशू करवा सकता। इसके बाद दोस्त अब मटेरियल फैक्ट्री से निकल गया और स्टोर से निकलकर प्रोडक्शन डिपार्टमेंट के पास चला गया। जैसे ही मटेरियल निकलकर स्टोर डिपार्टमेंट से प्रोडक्शन डिपार्टमेंट के पास गया, हमारा Inventory Management का चैप्टर भी खत्म हो गया। आपने कहा क्यों सर माजिद, अभी तो चैप्टर सही इतना शुरू भी नहीं हुआ। बस बड़ा चैप्टर खत्म हो गया, क्योंकि अब वो मटेरियल वर्क इन प्रोसेस बन गया है, अब उस पर प्रोडक्शन का काम शुरू हो गया है, अब उस पर लेबर काम करेगी, ओवरहेड का लगेंगे, फिर वो एक अलग कहानी शुरू हो गई। हमें इस चैप्टर में यहीं तक की प्लानिंग और कंट्रोलिंग सीखनी है, और यहीं तक की प्लानिंग और कंट्रोलिंग में बहुत सारे मामलात हैं और मुश्किल मामलात हैं जो आहिस्ता आहिस्ता आपने सीखने हैं। एक डॉक्यूमेंट का नाम और देख लो बेटा, उसे हम कहते हैं बिन कार्ड।
ये नाम भी कभी कभी सवाल में कहीं इस्तेमाल हो जाता है, बिन कार्ड। सर ये क्या होता है? बिन तो आप समझते ही हो, कोई जगह, कहते हैं डस्टबिन, कोई जगह जहाँ डस्ट को जमा करके फेंका जा रहा है। इसी तरीके से बिन, जहाँ पे कुछ सामान रखा जा रहा है। जब आप प्रैक्टिकल लाइफ में फैक्ट्री देखोगे और फैक्ट्री के स्टोर देखोगे, वो बड़े बड़े कमरे होते हैं, बड़े बड़े हॉल होते हैं। अब उस बड़े बड़े हॉल के अंदर सामान भरा पड़ा है, अब उठा के फर्श पे तो नहीं फेंकेंगे ना। नॉर्मली क्या करते हैं, ये जो दीवारों पे बड़े बड़े शेल्फ बनवाए जाते हैं और हर शेल्फ में मुख्तलिफ किस्म का सामान रखा हुआ होता है और हर शेल्फ को एक नाम दे दिया जाता है, बिन। ये हमारा एक बिन है, बिन एक जगह है जिसके अंदर कुछ इन्वेंट्री को रखा हुआ है। अब ऐसे बहुत सारे बिन बने हुए हैं। अब अगर बहुत सारे बिन हैं और हर बिन में ये अलग अलग किस्म की इन्वेंट्री है, तो इस तरह समझो यहाँ से लेकर वहां तक शेल्फ ही शेल्फ बने हुए, हर किसी में अलग अलग किस्म का सामान रखा हुआ है और इस कमरे का इंचार्ज मैं हूँ। कहाँ तक याद रखूं यार किसका क्या नाम है, ये हमने कितना परचेज किया था, कितनी क्वांटिटी में इस बिन में रखा हुआ है। तो इसको रिकॉर्ड रखने के लिए हम एक डॉक्यूमेंट बनाते हैं, नाम होता है बिन कार्ड। कि इस बिन में कौन सा सामान रखा हुआ है, उसका क्या नाम है, किस काम में वो इस्तेमाल होता है, कब परचेज किया था, आखिरी बार कब इशू किया था और इस वक्त कितना इस जगह पे मौजूद है। ये सारी चीजें जिस कार्ड पे लिखी जाती हैं उसे हम कह देते हैं बिन कार्ड। ये हैं कुछ इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट जो इन्वेंट्री को कंट्रोल करने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। पढ़ने की कोशिश आप कर रहे हो Inventory Management, ठीक है। इन्वेंट्री मैनेज करने के लिए इन्वेंट्री की कॉस्ट को प्लानिंग करके कंट्रोल करना चाहते हो और कंट्रोल करने के लिए जगह जगह डिसीजन मेकिंग आपको करनी पड़ेगी। अब यहाँ पे अगला स्टेप शुरू होता है, सर इस चैप्टर में ऐसी कौन सी कॉस्ट है जिनको कंट्रोल करने की प्लानिंग आप हमें सिखाओगे? तो बेटा वो चार cost, cost related to inventory. अब वो चार कॉस्ट कौन कौन सी हैं? पहली कॉस्ट वो है परचेज कॉस्ट, दूसरी कॉस्ट वो है ऑर्डरिंग कॉस्ट, तीसरी कॉस्ट वो है होल्डिंग कॉस्ट। इसका एक दूसरा नाम भी होता है, इसे कैरिंग कॉस्ट भी कहा जाता है। और चौथी कॉस्ट काफ़ी खतरनाक है, उसका नाम है स्टॉक आउट कॉस्ट। ये है वो चार कॉस्ट जिसकी प्लानिंग और कंट्रोलिंग करने के लिए डिसीजन मेकिंग हमें करनी है। हमारा पूरा चैप्टर इन चार कॉस्ट को समझाने में ही गुजर जाएगा। इन चारों को बचाने के तरीके क्या हैं, इन चारों को कम करने के तरीके क्या हैं। पहले इन चारों को ज़रा ब्रीफली समझ लो। परचेज कॉस्ट, आप जब भी इन्वेंट्री को परचेज करने जाते हो, परचेज करने के लिए कोई ना कोई प्राइस पे करते हो, वो आपकी परचेज कॉस्ट कहलाती है। हर कोई चाहता है अच्छी से अच्छी इन्वेंट्री सस्ते पैसों में मिल जाए। सही है सर? अगर अच्छी चीज़ सस्ते पैसों में चाहिए क्या करें? अब इसके लिए अकल ये कहती है अगर आपको परचेज कॉस्ट कम करवानी है तो अमूमन इसके लिए आप सप्लायर से डिस्काउंट लें। फिर सवाल ध्यान में आता है सप्लायर हमें डिस्काउंट क्यों दे? तो फिर इसका एक तरीका समझ में आता है, चलो यार सप्लायर से बातचीत करते हैं कि हम तुमसे बल्क क्वांटिटी में सामान परचेज करेंगे। बल्क क्वांटिटी पे परचेज करने में कभी कभी डिस्काउंट दे दिया जाता है। हमारे सिलेबस में एक है, फैसला करो डिस्काउंट लेना चाहिए या डिस्काउंट नहीं लेना चाहिए। आपने कहा सर माजिद अगर रमज़ान नहीं होते ना, हम बोलते हैं आपकी चाय का टाइम हो गया, क्योंकि आपने बात ही अजीब सी करी है। मतलब डिस्काउंट का मतलब होता है सेविंग, बचत। अगला हमें डिस्काउंट दे रहा है और आप हमें क्या बोल रहे हो, डिस्काउंट लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। बेटा कभी कभी डिस्काउंट लेने में बजाय फायदे के क्या हो जाता है, नुकसान हो जाता है। ठीक है। और कभी कभी सप्लायर बोलता है और डिस्काउंट ले लो, और डिस्काउंट ले लो, और डिस्काउंट ले लो। फिर हमें एक और फैसला करना पड़ता है, डिस्काउंट ले या ना ले, और अगर लें कम डिस्काउंट लें या ज़्यादा डिस्काउंट लें। आप फिर क्या बोलोगे, अब जब डिस्काउंट ले ही रहे हैं तो ज़्यादा ले लेते हैं। ज़्यादा डिस्काउंट पे कभी कभी उल्टा नुकसान हो जाता है। ये सब कुछ इस चैप्टर में आपको सीखना है, डिसीजन मेकिंग करनी है, डिस्काउंट लें या ना लें। इससे पिछली अटेम्प्ट के अंदर जो सवाल आया था 10 मार्क्स का, उसने कहा था एडवाइस हमें डिस्काउंट लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। ये 10 मार्क्स की हमें एडवाइस देनी थी डिसीजन लेकर।
एक और कॉस्ट आ रही है, उसका नाम आपके पास आ रहा है ऑर्डरिंग कॉस्ट। अभी ऐसे ही बोल रहा हूँ, एग्जाम्पल लिखने की जरूरत नहीं है, हैंडआउट अभी थोड़ी देर में आपको दे रहा हूँ, उसमें सारे एग्जाम्पल मौजूद हैं और उसको बाद में डिटेल में और डिस्कस करेंगे। अब इसी बात आगे बढ़े उसके लिए थोड़ा बोल के बात आगे बढ़ाता हूँ। ऑर्डरिंग कॉस्ट, पहले नाम पे गौर करो, ऑर्डरिंग कॉस्ट क्या लग रही है? ऑर्डर देने वाली कॉस्ट। जब हम इन्वेंट्री खरीदने के लिए किसी को ऑर्डर देते हैं उस वक्त भी हमारे कुछ पैसे खर्च हो जाते हैं, वो पैसे कहलाते हैं ऑर्डरिंग के खर्चे, ऑर्डर देने वाले खर्चे। एग्जाम्पल, सर जितनी बार ऑर्डर दूंगा इतनी बार कुछ डॉक्यूमेंट बनेंगे, क्या ये डॉक्यूमेंट फ्री के बन रहे हैं? जवाब दो, नहीं भैया, डॉक्यूमेंटेशन की कोई ना कोई कॉस्ट होती है भाई। ऑर्डर दे दिया, परेशानी हो रही है, सप्लायर वक्त पे सामान देगा नहीं देगा, बार बार सप्लायर को फोन कर रहा हूँ, चेस कर रहा हूँ, वक्त पे माल ले आओगे, वक्त पे सामान ले आओगे, कहीं मेरी प्रोडक्शन बंद ना हो जाए। अब जितनी बार फोन कर रहा हूँ, क्या फोन फ्री के हो रहे हैं? कोई ना कोई कॉस्ट लग रही है। जितनी बार ऑर्डर दोगे इतनी बार सप्लायर सामान डिलीवर करने ट्रांसपोर्टेशन के जरिए आएगा, ट्रांसपोर्टेशन के पैसे जब जब लगेंगे, अगर वो अपनी जेब से भी दे दे तो अल्टीमेटली रिकवर किससे करेगा? हमसे ही करेगा ना। ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट, सामान वो हमें दे के चला गया, जितनी बार ऑर्डर देंगे सामान वो हमें देकर जाएगा, जब देकर जाएगा हमें उसकी थॉरो इंस्पेक्शन करनी पड़ेगी। इंस्पेक्शन एक एक्टिविटी है और दुनिया में कोई एक्टिविटी फ्री में तो होती नहीं है, इस एक्टिविटी की भी कोई ना कोई क्या लगेगी, कॉस्ट लगेगी। तो ऑर्डर करने जब जाते हैं तो कुछ खर्चे और हो जाते हैं, उन्हें हम कहते हैं ऑर्डर से रिलेटेड खर्चे, ऑर्डरिंग वाले खर्चे। ऑर्डर करने के बाद सामान हमारे पास जब डिलीवर हो जाता है तो अभी समझाया था, वो सामान फौरी तौर पे प्रोडक्शन डिपार्टमेंट कंज्यूम्ड नहीं करता, थोड़ा थोड़ा करके ले जाता है इस्तेमाल करने के लिए। इसका मतलब है इस कमरे में हर वक्त लाखों रुपए का मटेरियल पड़ा हुआ है, डर लग रहा है आग ना लग जाए, जल ना जाए, इंश्योरेंस करवा दी, कोई चोरी करके ना ले जाए, सिक्योरिटी अरेंजमेंट्स करवा दिए, मटेरियल आ रहा है, रख रहे हैं, उठा कर दे रहे हैं, उठाने रखने के लिए कुछ आदमी रख लिए, स्टाफ रख लिया, सर सैलरी ले रहे हैं, मटेरियल आ रहा है जा रहा है, हिसाब किताब रखने के लिए एक आदमी बिठा दिया, वो भी सैलरी ले रहा है, मटेरियल पड़े पड़े ऑब्सोलीट हो गया, एनआरवी गिर गई, ओ कौन नुकसान हो गया। क्यों गिर गई एनआरवी? क्योंकि हमने होल्ड किया था, ना होल्ड करते ना वो ऑब्सोलीट होता। इस किस्म के खर्चे वो कहलाते हैं होल्डिंग कॉस्ट। होल्डिंग कॉस्ट वो कॉस्ट होती है जो इन्वेंट्री को होल्ड करने की वजह से हमारी लग जाती है। जब जब इन्वेंट्री को होल्ड करोगे वो कॉस्ट लगेगी और वो तुम्हारी होल्डिंग कॉस्ट कहलाती है।
होल्डिंग कॉस्ट का दूसरा नाम होता है कैरिंग कॉस्ट। आप उसको कैरी कर रहे हो, कैरी, जब उसको कैरी करोगे, इन्वेंट्री को अपने पास लेके चलोगे तो उस पर कैरिंग कॉस्ट लगेगी। मैं बात को बहुत आसान करके समझाता हूँ। आप घर के लिए कुछ गोश्त लेकर आए, चिकन लेकर आए, और मान लो 1000 रुपए का गोश्त है, आपने डीप फ्रीजर में रख दिया। फ्रेश गोश्त 1000 रुपए का मटेरियल आपने डीप फ्रीजर में रख दिया क्योंकि अभी उसकी जरूरत नहीं थी, आप मार्केट में गए थे, लेकर आ गए। चंद दिन बाद उसकी जरूरत पड़ी, लेकिन चंद दिन तक वो गोश्त डीप फ्रीजर के जरिए डीप फ्रीज होता रहा। डीप फ्रीजर चला, बिजली खा गया, कुछ ना कुछ बिजली इस गोश्त के लिए भी लगी है। डेप्रीसिएशन लग रहा है डीप फ्रीजर का, कुछ ना कुछ डेप्रीसिएशन इस गोश्त के लिए भी लगा है। जब वो गोश्त आपने एक हफ्ते बाद निकाला खाना पकाने के लिए, जब रखा था प्रोफेशनली वो 100 रुपए 1000 रुपए का था, जब निकलेगा ना सिर्फ वो 1000 रुपए की परचेज कॉस्ट वाला है, बल्कि उस पर एक हफ्ते की क्या लग चुकी है, हमारी होल्डिंग कॉस्ट भी लग चुकी है। अभी भी 1000 रुपए का ही है वो, तो होल्ड करने में भी पैसे खर्च होते हैं, उससे हम क्या नाम दे देते हैं, होल्डिंग कॉस्ट। फिर एक चौथी कॉस्ट और आ रही है, उसका नाम है stock out cost. Stock out ये वो कॉस्ट है जो हमें चाहिए ही नहीं। अच्छा सर है क्या ये स्टॉक आउट की डेफिनेशन? अभी इसने 4 अटेम्प्ट पहले थ्योरी में 2 मार्क्स की पूछी थी, पेपर में थ्योरी भी आती है, बहुत ज़्यादा नहीं आती, थोड़ी बहुत आती है। ये सवाल आया डिफाइन the following terms, उसमें एक नाम डाल दिया स्टॉक आउट। स्टॉक आउट कहते हैं ऐसी सिचुएशन को जब आपके पास लेबर अवेलेबल हो, दूसरे रिसोर्सेज भी अवेलेबल हो, लेकिन प्रोडक्शन बंद पड़ी हो। सर वजह क्या है? Because we are running out of stock. Material नहीं है, मटीरियल खत्म हो चुका है। जब मटीरियल ही नहीं है तो बनाए किस चीज से? ठीक है सर, स्टॉक आउट किसी को नहीं चाहिए। कौन ऐसा होगा जो बोले या लेबर को बिठा के पैसे दे रहा हूँ और मटीरियल नहीं है काम करवाने के लिए? लोग इसलिए मटीरियल जरूरत से ज्यादा खरीद के रखते हैं कि स्टॉक खत्म ना हो जाए, कम ना हो जाए। ठीक है, छोटे से प्रैक्टिकल एग्जांपल देता हूँ। एक लम्हे को एज्यूम कर लो, घर की परचेजिंग मैं करता हूँ, भाई कोई तो करता होगा ना, मान लो मेरे घर की मैं करता हूँ, और आपके सामने सुबह से लेके नॉर्मल डेज में रात तक मैं TSA में ही होता हूँ। अगर मैं इस तरह सोचूं, मैं घर पे जाके रात को उनको सामान ला के दूंगा तो आज खाना पकेगा, मैं तो रात को जाऊंगा यार। जहन में क्या आता है यार, जरूरत का सामान पहले से घर में कुछ भर दो ताकि घर में जरूरत की चीज खत्म ना हो जाए और वो मेरे लिए मोहताज बन के बैठे ना रहे कि भाई मिस्टर माजिद आएंगे तो सामान आएगा तो खाना पकेगा। कोशिश मैं यही करता हूँ, ठीक है ना सर। इसी तरीके से फैक्ट्री के अंदर जितनी जरूरत है थोड़ा ज्यादा रख लो ताकि स्टॉक तुम्हारा खत्म ना हो जाए। आपने कहा क्या हो जाएगा, स्टॉक आउट हो रहा है तो होने दो। सर जी स्टॉक आउट की बहुत ज्यादा कॉस्ट होती है, उसे हम कहते हैं स्टॉक आउट कॉस्ट। पहली एग्जाम्पल।
स्टॉक बार बार आउट हो रहा है क्योंकि हम अच्छी प्लानिंग नहीं कर रहे, अच्छी मैनेजमेंट नहीं कर रहे इन्वेंट्री की। स्टॉक बार बार आउट हो रहा है, कस्टमर के ऑर्डर वक्त पे कंप्लीट नहीं हो रहा है, कस्टमर भागना शुरू हो गए। आपने कहा भागता है तो भागे, अबे कस्टमर भाग रहा है, सेल गिर रही है, और सेल में क्या छुपा हुआ है? प्रॉफिट। जब तुम्हारी सेल गिरेगी तो अल्टीमेटली कंपनी का क्या गिरेगा? प्रॉफिट गिरेगा। बात और बदलते हैं, फिर स्टॉक बार बार आउट हो रहा है, फिर लेबर फारिग बैठी हुई है, फिर लेबर की फ्रस्ट्रेशन बढ़ रही है। तो फारिग बैठने से लेबर की फ्रस्ट्रेशन बढ़ रही है, ये आप लेबर के चैप्टर में सीखोगे, अभी बता देता हूँ। लेबर अगर घंटों पर काम कर रही है, घंटों के पैसे चाहिए, ठीक है, स्टॉक खत्म, चल भाई बेडशीट पिलो निकालो, सो जाओ और दुआ मांग के सो, स्टॉक देर से आए क्योंकि हमारे घंटे पूरे लग रहे हैं, स्टॉक आए नहीं आए, घंटे लगेंगे, पैसे पूरे मिलेंगे। और अगर मैं काम कर रहा हूँ यूनिट बेस पर, जितनी चीजें बनाऊंगा इतने पैसे लूंगा, स्टॉक खत्म हो गया तो मैं जाए नमाज बिछा के बैठ जाऊंगा, या अल्लाह जल्दी से मटीरियल भिजवा दे ताकि चीजें बने, और चीजें बने तो मेरे पैसे बने। अगर बैड Inventory Management है, स्टॉक बार बार आउट हो रहा है और मैं पीस वर्क पे काम करता हूँ, चीजें मेरी बनती नहीं, मैं मैनेजमेंट को क्या बोलूंगा? अबे उल्टी सीधी मैनेजमेंट तुम लोग करते हो, स्टॉक को तुम लोग आउट करवाते हो, प्रोडक्शन हमारी गिर जाती है, पैसे नहीं बनते, हम जा रहे हैं किसी ऐसी फैक्ट्री के अंदर जहाँ पे पढ़े लिखे लोग हो, सही तरह से स्टॉक को मैनेज कर सके। फिर आप बोल सकते हो भागता है तो भागे, लेकिन सोच के बोलो काम का आदमी जा रहा है तो ये नहीं बोल सकते, बेकार जा रहा है तो 10 बार भागे, लेकिन काम का आदमी भाग गया तो कहां से लेकर आओगे फिर? लिहाजा स्टॉक को आउट नहीं होने देना है। स्टॉक आउट होने से भी हमारे कुछ नुकसानात हो जाते हैं। आप जरा समझने की कोशिश करना। परचेज कॉस्ट अल्लाह करे कम से कम हो जाए, खत्म तो नहीं कर सकते ना। परचेज कॉस्ट खत्म करने का एक ही तरीका है, आप परचेज करना बंद कर दो, ये तो मुमकिन ही नहीं है ना। ऑर्डरिंग कॉस्ट अल्लाह करे क्या हो जाए, ये भी कम से कम हो जाए। होल्डिंग कॉस्ट ऐसी प्लानिंग करो ये भी कम से कम हो जाए, होल्ड करना बंद तो नहीं कर सकते। हाँ, स्टॉक आउट अल्लाह करे क्या हो जाए, ये तो खत्म ही हो जाए, ये तो हमें चाहिए ही नहीं। शुरू के सवाल जो हम करेंगे उसमें स्टॉक आउट को मैं बीच में लेके नहीं आऊंगा, ये स्टॉक आउट से थोड़ा डिसीजन मेकिंग और कॉम्प्लेक्स हो जाती है। लेकिन सेशन के एंड तक पहुंचते पहुंचते अभी रिसेंटली 3-4 सवाल आए जिसमें स्टॉक आउट का जिक्र किया है। 2018 में आया, 2021 में आया, 2022 में आया, 2023 में आया, इसमें स्टॉक आउट का जिक्र है। फिर देखेंगे उसकी प्लानिंग कैसे की जाती है। तो स्टॉक आउट खत्म ही हो जाए तो ज़्यादा अच्छा है। अब ये 4 कॉस्ट हैं जिनकी प्लानिंग हमें सीखनी है। अब इन 4 कॉस्ट की प्लानिंग क्या कैसे करें, सारी कॉस्ट को एक साथ छेड़ेंगे, बिला वजह परेशान हो जाओगे। स्टेप बाय स्टेप में सीख लेते हैं। पहले शुरू करने जा रहे हैं हम 2 कॉस्ट की प्लानिंग, और उन 2 कॉस्ट का नाम है ऑर्डरिंग कॉस्ट और होल्डिंग कॉस्ट, हम लोग इन दोनों की प्लानिंग सीख रहे हैं। ऐसा क्या करें, मतलब कॉस्ट एंड Management Accounting एक सब्जेक्ट है, ये सब्जेक्ट हमें क्या सिखाएगा जिससे हम ऑर्डरिंग और होल्डिंग कॉस्ट को कम कर सकते हैं। लेकिन फिर बता दूं और तरीके भी हैं, हम सिर्फ उन तरीकों पे बात करेंगे जो हमारे सिलेबस का पार्ट है। एक चीज सिलेबस में नहीं है, मतलब मुझे पढ़ा के मैं आपको क्या करूं। एग्जाम्पल दे रहा हूँ, पहले सिलेबस में चीज थी, उसका नाम था just in time, JIT system। क्या नाम है? Just in time. 2022 में बुक में वो पेज हटा दिया, पहले था वो पेज ही हटा दिया कि जस्ट इन टाइम के बारे में बच्चों को बताने की जरूरत ही नहीं। जस्ट इन टाइम एक ऐसा सिस्टम था जिसमें हम होल्डिंग कॉस्ट को जीरो कर दिया करते थे, ऑर्डरिंग कॉस्ट को थोड़ा सा बढ़वा लिया करते थे, ओवरऑल फायदा होता था। अब वो हटा दिया सिलेबस से। अब आपके सिलेबस में सिर्फ और सिर्फ एक सिस्टम है और वही पेपर में आता है बेटा, और अच्छा सिस्टम है जिसे समझने में थोड़ा टाइम लग जाता है। नाम है उसका economic order quantity, short form में कहलाता है EOQ model, economic order quantity. अच्छा सर ये क्या सिखाता है? इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी बेटा हमें ये सिखाता है कि आप जब भी इन्वेंट्री को परचेज करने जाओ कि ऐसा क्या करो कि ऑर्डरिंग और होल्डिंग वाले खर्चे तुम्हारे बचना शुरू हो जाए। फिर बता रहा हूं क्या बताता है ये, इन्वेंट्री को जब भी परचेज करने जाओ तुम ऐसा क्या करो कि तुम्हारे ऑर्डरिंग और होल्डिंग वाले खर्चे क्या हो जाएं, वो बचना शुरू हो जाए। EOQ model एक मैथमेटिकल फॉर्मूला है। फॉर्मूले को चैलेंज करने की कोशिश मत करना, फॉर्मूला प्रूव्ड है, कल प्रूफ कर देंगे इसको, फॉर्मूला प्रूफ है। सिर्फ एक सिचुएशन ऐसी है जहां पर हो सकता है ये फॉर्मूला अपने आप को प्रूफ ना रख पाए, वो कोई फिक्स सिचुएशन नहीं है, हो सकता है, और वो होती है डिस्काउंट की सिचुएशन, लेकिन वो हम बाद में देखेंगे। पहले हम वो सवाल करेंगे जिसमें ये फॉर्मूला बार बार प्रूफ होता चला जाए, ताकि हमारा एक एतमाद बने कि ये मॉडल वाकई में कोई अच्छी चीज है। ये मॉडल जो कुछ भी सिखाता है उसके लिए एक बात समझा दूं, EOQ model कुछ अजम्पशंस पे बेस करता है, कल लिखाऊंगा आपको, कुछ अजम्पशंस पे बेस करता है।
जब लिखवाऊंगा अजम्पशन आपको थोड़ी सी अनरियलिस्टिक लगेंगी। आप लोग भाई ऐसा थोड़ी होता है, ऐसा थोड़ी होता है यार। ये मैं वही बात कर रहा हूँ, जब आप इकोनॉमिक्स पढ़ते हो तो जो भी सर आपके इकोनॉमिक्स पढ़ाते हैं, कोई लॉ पढ़ाते हैं इकोनॉमिक्स का, साथ में कुछ अजम्पशन लिखवाते होंगे अक्सर कि जब तक ये अजम्पशन वैलिड है ये लॉ भी वैलिड। कहते हैं पर्सन साउंड माइंड हो, ये हो वो, याद है ना कुछ कॉमन सेंस की बातें। जैसे हम भी कह रहे हैं जब तक वो अजम्पशन वैलिड है ये हमारा मॉडल वैलिड है। सर ये मॉडल प्रैक्टिकल लाइफ में इस्तेमाल भी होता है। हाँ, जवाब बड़ा इंटरेस्टिंग है। छोटी मोटी कंपनियों के तो बस की बात है ही नहीं इस मॉडल को इस्तेमाल कर सके। ये बड़ी बड़ी मल्टीनेशनल कंपनियों में हमने इस्तेमाल होते हुए देखा। और यकीनन ये क्वालिफाई करने के बाद आपका भी ड्रीम क्या है? सब बड़ी बड़ी मल्टीनेशनल कंपनियों में काम करना है, करना है ना? हाँ, अब बाइकआउट नहीं करोगे उनका? क्या हो गया? वैसे तो बाइकआउट करते हो, अब बोल लो इंशाल्लाह। यही तुम्हारा मसला है ना, हम किसी एक लाइन पे है ही नहीं, जॉब वहां करनी है, ठीक है, उनकी प्रोडक्ट नहीं खानी है। चलो अच्छी बात है भाई, क्या कर सकते हैं। बड़ी बड़ी मल्टीनेशनल कंपनियों में काम करना है तो सही, बड़ी बड़ी मल्टीनेशनल कंपनियां इस मॉडल को फॉलो कैसे कर लेती हैं? क्योंकि इसकी जो अजम्पशन है ना वो उसको फॉलो करवा लेती हैं। कल बताऊं कैसे कराती हैं, वो उसको फॉलो करवा लेती हैं। चलो मान लो एक लम्हे को, सर छोटी कंपनियों के बस की बात भी नहीं है, बड़ी कंपनियों के बस की बात भी नहीं है, फिर पढ़ा क्यों रहे हैं? पेपर में आता है, पेपर में जो आता है वो पढ़ना तो पड़ेगा, क्या कर सकते हैं। तो ये मॉडल बड़ी बड़ी कंपनियों में हमने इस्तेमाल होते हुए देखा है। ये एक छोटा सा फॉर्मूला है। फॉर्मूला सिर्फ ये बताता है जब भी मटेरियल परचेज करने जाओ, इन्वेंट्री परचेज करने जाओ, इस फॉर्मूले को इस्तेमाल कर लो। उससे क्या हो जाएगा? उससे तुम्हें ये पता चलेगा जब भी सामान खरीदने निकलो एक ऑर्डर में कितनी क्वांटिटी खरीद के लानी, एक ऑर्डर में कितनी क्वांटिटी, मोस्ट इकोनॉमिकल क्वांटिटी कितनी है। यही वो पॉइंट होगा जहां पे तुम्हारी पूरे साल की ऑर्डरिंग और होल्डिंग कॉस्ट क्या हो जाएगी, मिनिमाइज हो जाएगी, कम से कम हो जाएगी। अच्छी बात क्या है, फॉर्मूला हमसे पहले बन चुका है, बुक में लिखा हुआ है, पढ़ लो, समझ लो, प्रैक्टिस शुरू कर दो, क्या करना। ठीक है सर जी। चलो तो अब जरा आज क्लास यहीं तक थी, शायद कल भी क्लास लगाई आपके साथ, ठीक है। अच्छा अब बात सुनना जरा, ये मैंने हैंड आउट कॉपी करवाना था, करवा भी लिया है मैंने, मैं अभी दे नहीं रहा, कल दे दूंगा। वजह बता रहा हूँ, अभी लास्ट अटेम्प्ट का जो सवाल आया है वो इसमें था नहीं, इलियास अपने बाहर गए हुए थे, ठीक है। तो मैंने कहा अगर जरूरत पड़ी तो मैं दे दूंगा, तो मैं जरा इसमें एक पेज स्टेपल और करवा लूँ, तो लास्ट अटेम्प्ट वाला क्वेश्चन भी इसमें आ जाएगा, तो फिर ये कंप्लीट हो जाएगा। ये आपको मैं कल दे दूंगा हैंड आउट, ठीक है। इंशाल्लाह आप कल की क्लास को बेटा मिस नहीं करना है, क्योंकि कल जो कुछ सिखाऊंगा अगले 2-3 दिन तक उसी की प्रैक्टिस में आपको करवाता रहूँगा। इंशाल्लाह कल मिलते हैं और EOQ model से डिस्कशन शुरू करेंगे। अल्लाह हाफिज़।